नमस्कार्जी, चैमाता दी, दोस्तों, हमारी जो भगवान ने हमें जो मानवशरीर दिया हुआ है, जो इसमें नौभी होती है, दोस्तों, उससे भी जाना जा सकता है कि आप किस तरह के हैं, किस तरह का आपका सभाव है, दोस्तों. महिलाओं की नाभी उनका सभाव व्यत करती है इसके साथ ही साथ नाभी इस्तरियों की सुन्दर्ता का एक खास इस्सा भी होती है सबकी नाभी अलग-अलग डिफ्रेंट प्रकार की होती है तो आईए जानते हैं डिफ्रेंट प्रकार की नाभी का रहस्त जिन महिलाओं की नाभी लंबवत यानी लंबे आकार की हो या फिर बक्रिये यानी की घुमावदा हो वे महिलाएं या लड़किया नेचर में बहुत बोल्ड होती हैं और किसी से दर्ती नहीं हैं जो भी काम करती हैं पूरे confidence के साथ करती हैं ऐसी स्तरियां अपने काम के प्रती काफी रुची रखती हैं और अपने हर काम को बड़े ही perfection के साथ करती हैं जिन महिलाओं की संतल नाभी होती है उससे सावधार रहने की दोस्तों जरूरत है संतल नाभी वाली महिलाओं से जरा समल कर रहना चाहिए क्योंकि ऐसी स्तरियों के मिजाच का कभी भी कोई पता नहीं होता एक पल में ये कुछ होती है तो दूसरे ये पल में कुछ और इनका बहवार इनके mood पर depend करता है ऐसी स्तरियां आपकी किसी बात का गलत मतलब निकाल कर आपको ही परशानी में डाल सकती हैं समतल नाभी वाली इस्तरियां दूसरों के गुड़ कम और खामिया ज़्यादा निकालती हैं इसलिए इनकी किसी से लंबे समय तक नहीं बनती या दूसरे लोग खुद ही इनसे पीछा चुड़ा लेते हैं नाभी अंदर की और अधिक धसी ये महलाएं खुसरत और साब दिल की होती हैं कई इस्तरियों की नाभी अंदर की और अधिक धसी होती हैं ऐसी ही नाभी को गहरी नाभी कहा जाता है। गहरी नाभी वाली इस्तरियां दुसरों की चिकनी चुपड़ी बातों में जल्दी ही आ जाती हैं। बातों की सच्चाई को जाने बगेर ये इस्त्रियां असानी से दुसरे लोगों की बात को सच समझ लेती हैं और बाद में मुसीबत में फस चाती हैं। हाला की सवभाव में ये बहुत ही भावुक और नरन दिल की होती हैं। इनका दिल शीशे की तरह साफ होता है। इसलिए ये अपनी बात किसी से भी शेयर कर लेती हैं। देखने में ये महिलाएं खुबसूरत होती हैं। लेकिन स्वास्त समंधी समस्याएं इने जल्दी जल्दी परवावित करती हैं। मेलाओं की उपर उठीवी नाभी। इने मिलता है सुंदर जीवन साथी। इस नाभी वाली इस्तरियां बहुत ही खुबसूरत सुंदर प्रेमी होती हैं। यानि अपने चैरे मुरे को लेकर काफी सजक होती हैं कब कहां कैसा दिखना है या कैसा तयार होना है इस नाभी वाली इस्तरियों को बहुत अच्छे से पता होता है ये सबाव में काफी रोमांटिक और मिलनसार होती हैं भाग भी इनके साथ होता है ये इस्तरियों का भाग इने अचानक धन लाव दिलाता रहता है साथी साथ इने सुन्दर जीवन साथी और पैसे वाला सुसराल मिलता है महलाओं की गोलाकार नावी सबसे परफेक्ट गोलाकार नावी वाली इस्तरियों जमीन से जुड़ी महलाएं होती हैं ऐसी महलाएं अपने जीवन से जुड़ी सच्चाई को चल्द ही अपसेट कर लेती हैं गोलाकार नावी वाली महलाएं बहुत ही दयालू और इमानदार होती हैं इनके दिल में हमेश्या दुसरों के लिए दयाभावना होती हैं ये महलाएं सोच में बहुत तेज होती हैं इनका स्वास्त अधिक्तर अच्छा रहता है समुद्र शात्र के रुसार जिस इस्त्री की नाभी गोल होती है वह बहुत ही गुडवान होती है गोल नाभी वाली लड़कियां जिस भी घर में जाती हैं उस घर में सम्मान पाती है और उनका बहवाहिक जीवन भी कुशाल रहता है तो ये जो दोस्तों हैं जिन भी मेलाओं के नाभी में उतली नाभी वाले लोग कमजोर और नकारतमक होते हैं ऐसे लोग अक्सर काम को अधूरा छोड़ देते हैं और वे सभाव से दोस्तों चिर्चड़े भी होते हैं और जैसे उभी नाभी जिन लोग की नाभी ऊपर की और बड़ी और घहरी है तो ऐसे लोग हस्मूक और मिलनसार सभाव के होते हैं अंडाकार नाभी अंडाकार नाभी वाले लोग सोचने में अपना समय गवाकर हाथ आया मौका छोड़ देते हैं चोड़ी नाभी वाले लोग शक करने वाले और अंतर मुखी होते हैं तो दोस्तों इस प्रकार से नाभी से आप जान सकते हैं अपने जीवन के बारे में दोस्तों आशाकर्तियां को मेरी जानकारी जरूर पसंद आई होगी तो जरूर मेरे चनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद